नमस्कार मैं हूँ संगीता राय, पुर्वांचल एक्स्प्रस नियूस की इस वेपोर्टल पे आपका स्वागत है, आईए देखते हैं हमारे समवादाता, राम सकल यादो की ये विशेश रिपोर्ट पर चार बजे के आसपास घर के खेत्म के लिए निकली थी, इस दोरन बारी शुरू हो गई, वह काफी देर तक घर नहीं पहुचे, बाइस बंद होने के बार गाउं के कुछ बच्चों गाउं के सिवान के इस्तित ताड़ के पिड़के नीचे ताड़ बिढ़ने के लिए ग बिलते ही इस्तानी थाने के साथ, आसपास के थाने के पुलिस के साथ, सीयो सगड़ी मौके पर पहुचे, पुलिस ने सौक और पोस्माटम के लिए भेज़ दिया और घटना की चानबिन में जुड़ गई, एसवी अनराग आरे ने बताया कि घटना के जनकाई, देरात डा अपर पुलिस अरिक्षक के निर्देशन में घटना की चानबिन चल रही है, जो भी थती सामने आएंगे उसके अधार पर आरपिक एकलाफ कारवाई की जाएगे जान नहीं थे, मृतका कल दोपहर बाद घर से निकली थी, एम घटना सल जहां बॉडी मिली उसकी दूरी घर से लगवग 200 मेटर के आसपास है, मेरे द्वारा घटना सल का निरिक्षन कर एडिशनल स्पी देहात के नेतरित्म में घटना के अनावरन करने के लिए टीम घठि कर दिया गया है, परिजनों दोरा तहरीर दी जा रही है, जो भी तहरीर प्राप्त होगी उस पर तत्काल F.I.R. पंजगरत करते हुए अग्रिम कारवाई की जाएगी, पोस्मार्टम की कारवाई डॉक्टर्स के पैनल दोरा वीडियोग्राफिय में कराई जाएगी, F.I.R कर दोरा वीडियो अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिए